नमस्कार, हम कक्षा बारहवीं का अध्याय छः अवकलज के अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं। ये हमारा इस अध्याय का दूसरा सत्र है। पिछले सत्र में हमने इस अध्याय में राशियों के परिवर्तन की दर, साथ ही वर्धमान और ह्रासमान फलन पढ़ा था। आज इस सत्र में हम वर्धमान और ह्रासमान फलन आगे पढ़ेंगे, साथ में स्पर्श रेखाएँ और अभिलंब रेखाएँ देखेंगे। बच्चों, याद कीजिए हमने इस प्रमेय पे छोड़ा था और ये प्रमेय क्या बतला रही है? यह प्रमेय बताती है, मान लीजिए कि आपके पास एक फलन f है, अंतराल ए बी पर वह संतत है और विवृत अंतराल ए बी पर अवकलनीय है, तो जो फलन f है वह निरंतर वर्धमान होगा यदि प्रत्येक x जो कि विवृत अंतराल a से b के अंदर आ रही है उसके अंदर जो हमारा फलन f है उसका अवकलज शून्य से बड़ा हो, तब मेरा फलन f निरंतर वर्धमान कहलाएगा। ठीक इसी प्रकार b और c बिंदु में भी हमें क्या बता रहे हैं, जो फलन f है वह निरंतर ह्रासमान रहेगा यदि जो फलन का अवकलज है वह शून्य से छोटा हो। फलन f अचर फलन रहेगा यदि प्रत्येक अवयव जो कि विवृत अंतराल a से b के अंतर्गत आ रहे हैं उस पर जो फलन का अवकलज है वह शून्य के बराबर हो। आइए इसकी उत्पत्ति देख लें। पहला बिंदु हम देखेंगे B और C बिंदु आप स्वयं ही उसी प्रकार कर सकते हैं। मान लीजिए x1 और x2 आपके कोई भी दो अवयव हैं इस संवृत अंतराल a से b के अंदर, इस प्रकार लिए गए हैं कि x1 x2 से कम है, तब मध्यमान प्रमेय से x1 और x2 के मध्य एक हम बिंदु c निकाल सकते हैं, जिसका अस्तित्व इस प्रकार है कि fx2 minus fx1 बराबर फलन f का अवकलज बिंदु c पर गुणा x2 minus x1 है। गौर करेंगे, प्रमेय में ही हमें ज्ञात है जो फलन f है उसका अवकलज हर एक बिंदु पर क्या है, शून्य से बड़ा, यानी शून्य से अधिक। और अभी हमने लिया है x1 x2 से छोटा है, तो यानी x2 minus x1 भी शून्य से बड़ा रहेगा। अर्थात हम कह सकते हैं fx2 minus fx1 शून्य से बड़ा आ रहा है। और ये क्या दर्शा रहा है, fx2 बड़ा है fx1 से।
तो संवृत अंतराल ए बी के सभी अवयव x1 और x2 के लिए, जिसमें x1 x2 से छोटा है, तो वे क्या दर्शा रहा है? Fx1 भी छोटा है fx2 से। तो अतः हमें क्या पता चला? हमें यह पता चला कि इस संवृत अंतराल a से b में जो फलन f है वह एक वर्धमान फलन है। इसी प्रकार आप बाकी दो बिंदु भी देख सकते हैं। आइए इस पे अब टिप्पणी देखें। पहले बिंदु पे ध्यान देंगे। इसी संदर्भ में एक अन्य सामान्य प्रमेय के अनुसार यदि किसी अंतराल के अंत्य बिंदुओं के अतिरिक्त f का अवकलज यानी फलन का अवकलज शून्य से बड़ा हो, जहां x अंतराल में कोई भी अवयव है और f इस अंतराल में संतत है, तब जो फलन f है उसको वर्धमान कहते हैं। इसी प्रकार दूसरे बिंदु पे ध्यान देंगे। यदि किसी अंतराल के अंत्य बिंदु के अतिरिक्त f dash x less than zero यानी f का अवकलज शून्य से छोटा है, जहां x अंतराल में कोई अवयव है और f इस अंतराल में संतत है, तब f को ह्रासमान कहते हैं। ठीक, आइए अब एक उदाहरण देखें। ये उदाहरण बहुत ही सरल है, देखते हैं कैसे। दिखाइए कि निम्न प्रदत्त फलन संवृत अंतराल तीन से पाँच पर क्रमशः वर्धमान, ह्रासमान और अचर फलन है। यानी ये जो एफ एक्स फलन है वह वर्धमान होगा, जी एक्स हमारा ह्रासमान और एच एक्स हमारा एक अचर फलन है। तो प्रमेय के अनुसार देख लेते हैं। तीनों ही जो प्रदत्त फलन है, गौर करेंगे ये जो संवृत अंतराल तीन से पाँच में क्या है वह संतत है, साथ ही विवृत अंतराल तीन से पाँच पर अवकलनीय भी है। अब शेष हमें क्या निकालना है? तीनों फलनों के अवकलज। ध्यान देंगे पहले पे, जब हमने फलन f का अवकलज ज्ञात किया तो वह कितना आ रहा है? सात। सात हमारा शून्य से बड़ा है, वह क्या दर्शा रहा है? जो फलन f है वह क्या है? वर्धमान फलन है। यही दिखाना था। अब देखेंगे दूसरा फलन g। g फलन का हमने अवकलज ज्ञात किया, वह देख सकते हैं आ रहा है ऋण सात, जो कि शून्य से छोटा है, यानी जो हमारा g फलन है वह क्या है? ह्रासमान फलन है। ठीक, अब तीसरा फलन h।
इसका अवकलज ज्ञात करने पर देख सकते हैं, अवकलज ज्ञात करेंगे तो वह शून्य आ रहा है और शून्य आने पर प्रमेय के तीसरे बिंदु से हमें क्या पता चला? जो हमारा फलन h है वह क्या होगा? वह है अचर फलन। स्पष्ट भी दिख सकता है। आइए एक और उदाहरण देखें। दिखाइए कि प्रदत्त फलन f जो कि परिभाषित है fx बराबर x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो जमा छः एक्स, जहाँ ये x हमारा कोई भी वास्तविक संख्या ले रहा है और इस r पर वर्तमान फलन है। ठीक, तो आइए इसका अब हल देखें। गौर करेंगे, ये हमारा फलन कैसा फलन है? बहुपदीय फलन है और हम जानते हैं r पर बहुपदीय फलन क्या होता है? संतत एवं अवकलनीय दोनों होता है। तो यानी अब हमें शेष क्या निकालना है? इस फलन f का अवकलज। तो आइए अवकलज देखें। F डैश एक्स बराबर में कितना हुआ? तीन एक्स की घात दो घटा छः एक्स जमा में छः। अब तीन उभयनिष्ठ लेने पर क्या मिला? तीन कोष्टक में x की घात दो घटा दो एक्स जमा एक कोष्टक बंद जमा में तीन। गौर करेंगे, ये हमारा क्या बन रहा है? X माइनस वन की घात दो का फॉर्मूला। तो हमारा f डैश एक्स किसके बराबर हुआ? तीन गुणा में x माइनस एक की घात दो जमा तीन। हम जानते हैं x माइनस एक की घात दो सदैव ही शून्य से बड़ा रहेगा या शून्य के बराबर। अब जमा तीन कर दें तो यह सदैव ही शून्य से बड़ा रहेगा, यानी हमारा फलन f का जो अवकलज है वह सदैव ही शून्य से बड़ा रहेगा। तो ये क्या दर्शा रहा है? जो फलन f है वह क्या है? वर्धमान है। किस पर? R पर। ठीक, आइए अब कुछ त्रिकोणमितीय फलन का आलेख को देखते ही आप समझ सकते हैं कि हमारा फलन क्या है, cos x फलन। तो आइए देखिए, हम जानते हैं कि cos x फलन क्या होता है, वह संतत भी है और अवकलनीय भी है। तो इसका अवकलज ज्ञात करते हैं। अवकलज आया हमारा ऋण sin x। ठीक, अब देखते हैं अंतराल। इस तालिका में आप देख सकते हैं अगर हम विवृत अंतराल शून्य से पाई तक में देखें तो हम जानते हैं जो साइन फलन है वह हमेशा धनात्मक संख्या देता है, पर इसके साथ में माइनस का चिन्ह लगा है, तो यानी हमारी जो अवकलज की संख्याएं आएंगी यानी मान आएगा वह कैसा होगा, वह हमेशा शून्य से छोटा होगा। तो यानी इस अंतराल विवृत अंतराल शून्य से पाई के अंदर जो हमारा फलन f यानी cos x फलन कैसा होगा, ह्रासमान फलन होगा, जो कि आप इस आलेख में भी देख सकते हैं। इस आलेख में देखेंगे ये शून्य, ये हमारा पाई। जैसे हम बाएं से दाएं ओर चलेंगे तो जो हमारा cos x फलन है, ये आलेख है, वह कैसा हो रहा है, घट रहा है और दर्शा रहा है जो हमारा फलन है वह ह्रासमान फलन है। ठीक इसी प्रकार आगे बढ़ने पर विवृत अंतराल पाई से दो पाई के अंदर देखेंगे तो हमारा जो एफ डैश एक्स है वह सदैव ही शून्य से बड़ा रहेगा और वह दर्शा रहा है जो cos x फलन है वह इस अंतराल में वर्धमान है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं ये पाई और दो पाई दर्शा रहा है। इसके अंदर जैसे जैसे हम बाएं से दाएं की ओर बढ़ रहे हैं जो हमारा कॉस फलन है वह कैसा चल रहा है, वह बढ़ रहा है, यानी उसमें वृद्धि आ रही है और यही दर्शा रहा है जो cos x फलन है वह पाई से दो पाई के जो अंतराल है इसके अंदर वह वर्धमान फलन है। ठीक, अब देखेंगे अगर हम फलन किसके अंदर देखें, शून्य से दो पाई के अंदर। अगर इसके अंदर देखते हैं तो आप देख सकते हैं अभी हमने देखा आधे में वह क्या हो रहा है, ह्रासमान है, आधे में वर्धमान है। तो यानी विवृत अंतराल शून्य से दो पाई के अंदर हमारा फलन cos x फलन कैसा है, वह ना ही वर्धमान है ना ही ह्रासमान है। ठीक इसी प्रकार आप sin x का फलन का भी देख सकते हैं। आइए देखें, इसे अब हम आलेख के माध्यम से भी देखेंगे। आपके सामने है ये हमारा साइन फलन का आलेख। इसका अवकलज आपको पता है। अवकलज क्या होता है साइन फलन का, वह होता है cos x। ठीक, अब इस तालिका में देखेंगे और इस आलेख के अंदर भी गौर करेंगे। सबसे पहले इस विवृत अंतराल शून्य से पाई बटे दो में देखें, जो कि दर्शा रहा है शून्य और ये हमारी लाल रेखा पाई बटे दो। आलेख से तो आप देख ही सकते हैं हमारा जो फलन है वह कैसा है, कैसा दर्शा रहा है? वर्धमान फलन दर्शा रहा है। वही आप इस तालिका में भी देख सकते हैं और सॉल्व करके भी स्वयं निकाल सकते हैं। विवृत अंतराल शून्य से पाई बटे दो में जो हमारा एफ डैश एक्स है वह सदैव ही शून्य से बड़ा है और फलन की प्रकृति बता रहा है कैसा फलन है, एक वर्धमान फलन है। ठीक, अब अगले अंतराल में देखेंगे, इस विवृत अंतराल पाई बटे दो से पाई के अंदर जो एफ डैश एक्स है वह हमेशा शून्य से छोटा है। ठीक, और हमारा फलन कैसा है, साइन फलन, वह है ह्रासमान। जैसे कि आप इस आलेख में देखेंगे, ये पाई बटे दो से पाई तक, इसके अंदर ये हमारा साइन फलन कैसा दर्शा रहा है, ये घट रहा है, यानी जो साइन फलन है वह ह्रासमान फलन है। कौन से अंतराल में? विवृत अंतराल पाई बटे दो से पाई के अंतर्गत। ठीक, ऐसे ही अब हमारा विवृत अंतराल शून्य से पाई के अंदर देखेंगे, जैसे हमने पहले देखा था, एक बारी ये क्या हो रहा है, वर्धमान, और दूसरे में ह्रासमान। तो ऐसे में शून्य से पाई तक में जो हमारा फलन साइन फलन है वह क्या कहलाएगा, वह कहलाएगा कि वह ना ही वर्धमान है ना ही ह्रासमान है। ठीक है, पर अगर इस अंतराल को हम दो अंतरालों में तोड़ दें, असंयुक्त अंतरालों में तोड़ दें, तो हम देख सकते हैं वे क्या हैं, एक के अंदर वह वर्धमान है और एक के अंदर ह्रासमान। ठीक, आइए अब एक और उदाहरण देखें। इस उदाहरण में देखेंगे कि कैसे अब हम अंतराल ज्ञात करेंगे। प्रश्न है, अंतराल ज्ञात कीजिए जिसके अंदर प्रदत्त फलन वर्धमान या फिर ह्रासमान हो। तो पहला हमारा फलन एफ एक्स, वे कैसे परिभाषित है? एफ एक्स बराबर है माइनस एक्स की घात दो जमा चार एक्स जमा छः। ठीक, बहुपदीय फलन है तो इनकी जो संतत है और ये अवकलनीय भी है, ये हम नहीं दर्शा रहे। हम सीधा क्या लेंगे, हम फलन f का अवकलज। तो फलन f का अवकलज ज्ञात करने पर देख सकते हैं हमारे पास क्या आया, f डैश एक्स बराबर में माइनस दो एक्स जमा में चार। माइनस दो हमने उभयनिष्ठ ले लिया तो हमारे पास क्या बना, f डैश एक्स बराबर में माइनस दो एक्स माइनस दो। अब गौर करेंगे, ऐसे में हम f डैश एक्स को शून्य के बराबर रखेंगे तो हमें एक मान मिलेगा x का, वह क्या है, x बराबर दो। अब हम जो हमारी वास्तविक रेखा है उसको हम दो असंयुक्त अंतराल में बांट सकते हैं। कैसे? ये हमारा दो एक अंतराल हो गया माइनस इन्फिनिटी से दो तक, और दूसरा अंतराल हो गया दो से इन्फिनिटी तक। यही दो आप अंतराल देख सकते हैं इस तालिका में भी। अब हमें देखना है कि इन दोनों अंतराल में से किस अंतराल में हमारा फलन f वर्धमान है या फिर ह्रासमान है। ठीक, आइए देखें कैसे निकालेंगे। सबसे पहले पहला अंतराल ले लेते हैं, विवृत अंतराल माइनस आठ से दो। ठीक, अब इस अंतराल में अगर हम कोई भी अवयव लें तो आप देखेंगे x माइनस दो हमेशा क्या होगा, कैसी संख्या देगा, ऋणात्मक संख्या देगा। ठीक, उसके साथ में अगर हम ऋण और लगा दें यानी माइनस का चिन्ह और लगा दें तो वह क्या आएगा, धनात्मक संख्या देगा। तो यानी सदैव अगर हमारा कोई भी अवयव माइनस इन्फिनिटी से दो के बीच में आ रहा है तो एफ डैश एक्स क्या होगा, शून्य से बड़ा। इसका मतलब जो फलन f है वह क्या होगा, वर्धमान फलन होगा। ठीक, अब दूसरे अंतराल में देख लेते हैं। दूसरे अंतराल यानी विवृत अंतराल दो से इन्फिनिटी के अंदर। अब इसमें हम कोई भी अवयव लें तो x माइनस दो सदैव कैसा संख्या देगा, धनात्मक संख्या देगा। पर f डैश एक्स के अंदर साथ में क्या लग रहा है यहाँ, ऋण का चिन्ह। तो यानी f डैश एक्स क्या देगा हमेशा, इस अंतराल में अगर हम कोई भी अवयव लेते हैं तो वह हमेशा शून्य से छोटी संख्या देगा। यानी जो फलन f है वह इस अंतराल दो से इन्फिनिटी तक में क्या हुआ, ह्रासमान हुआ। तो यानी हमने दो अंतराल निकाले जिसके अंदर हमने ये बताया कि फलन f कब वर्धमान है और कब ह्रासमान। इसी प्रकार हम यह फलन g के अंदर भी ज्ञात करेंगे। G फलन हमारा किस तरीके से परिभाषित है देख सकते हैं। Gx बराबर में माइनस दो एक्स की घात तीन माइनस नौ एक्स की घात दो माइनस बारह एक्स जमा में एक। इसका अवकलज ज्ञात करने पर आप पाएंगे कुछ ये, वे क्या है, g डैश एक्स बराबर में माइनस छः गुणा में x जमा एक और x जमा दो। फिर से वही हमने क्या करना है, g डैश एक्स को शून्य के बराबर रखेंगे। अब आप देखेंगे हमारे पास यहाँ x की दो मान आएंगे, वह क्या आ रहे हैं, एक आया माइनस एक और एक आया माइनस दो। ठीक, अब हम अपनी वास्तविक रेखा को कितने भागों में यानी कितने असंयुक्त अंतराल में बांट सकते हैं, सोचिए।
हिंट आपके पास दिया हुआ है। हाँ जी, आप इस तालिका में भी देख सकते हैं। क्या है? एक आपका आया माइनस इन्फिनिटी से माइनस दो, एक माइनस दो से माइनस एक और माइनस एक से इन्फिनिटी। यानी आपने वास्तविक रेखा को तीन असंयुक्त अंतरालों में बांटा। अब हम जो फलन जी है उसकी प्रकृति इन तीन फलन जो अंतराल है उसमें देखेंगे। तो आइए सबसे पहले पहले अंतराल में देखें, जो कि विवृत अंतराल माइनस इन्फिनिटी से माइनस दो है। फिर से वही करेंगे हम, क्या? यानी कोई भी अगर हम अवयव लें और जी डैश एक्स में भरें तो आप देख सकते हैं ये x plus two, x plus one और वन माइनस, ये क्या देगा हमें? हमें देगा कि एफ डैश एक्स सदैव ही शून्य से छोटा आएगा। कैसे? कोई भी लेंगे, यानी ऋण दो से वह संख्या छोटी है, तो यानी यहाँ पे भरने पर एक हमें ऋणात्मक संख्या मिलेगी। इसी प्रकार यहाँ पे वो संख्या धरने पर फिर से हमें ऋणात्मक संख्या मिलेगी। फिर यहाँ भी हमारे पास क्या है? माइनस का चिन्ह, यानी हमारे पास कितने माइनस के चिन्ह हुए? तीन। ठीक, इसका मतलब हमारा एफ डैश एक्स क्या होगा? शून्य से छोटा, और फलन जी क्या है हमारा? वह होगा ह्रासमान। गौर करेंगे, ये जो एफ दर्शा रहा है ये एफ और कुछ नहीं, ये फलन जी ही है, तो यानी यहाँ हमारा जी डैश एक्स है। ठीक, इसी प्रकार अब बाकी दो अंतरालों में भी जो फलन जी है उसकी प्रकृति देख सकते हैं। ठीक, आइए अब हम देखें स्पर्श रेखाएं और अभिलंब रेखाएं। ध्यान देंगे इस समीकरण पर, y minus Y not बराबर में m x minus x naught. ये क्या दर्शा रहा है? बिंदु x naught y not से जाने वाली तथा परिमित प्रवणता m वाली रेखा का समीकरण है, जो कि आपने कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ा हुआ है। यदि हमारे पास कोई वक्र है y बराबर एफ एक्स, उसके बिंदु x naught y not पर स्पर्श रेखा की प्रवणता dy बटे डी एक्स से हम दिखाते हैं, तो स्पर्श रेखा की जो समीकरण है वह क्या हुई? वह हुई y minus Y not बराबर में dy बटे में डी एक्स गुणा में x minus x not. ठीक, अब देखते हैं अभिलंब रेखा की समीकरण। आप जानते हैं कि यदि ये हमारे पास वक्र है और ये बिंदु A पे ये हमारी स्पर्श रेखा दर्शा रही है, तो इस पे जो अभिलंब रेखा होती है वह क्या होती है? लंब होती है। ठीक, वही है, अभिलंब स्पर्श रेखा पर लंब होती है। ठीक, इसीलिए वक्र y बराबर एफ एक्स के बिंदु x नॉट वाई नॉट पर जो अभिलंब की प्रवणता है वह किससे दर्शाते हैं? माइनस एक बटे में dy बटे में dx। और इसकी समीकरण क्या हुई? जैसे कि हमने स्पर्श रेखा का निकाला था, y माइनस वाई नॉट बराबर में अभिलंब की प्रवणता जो कि क्या है, माइनस एक बटे में dy बटे में dx गुणा में x माइनस एक्स नॉट. ठीक, आइए आगे बढ़े, गौर करेंगे इस टिप्पणी पर। सबसे पहले बिंदु पर यदि y बराबर fx की कोई स्पर्श रेखा x अक्ष की धन दिशा से एक कोण बनाए तब dy बटे में dx जो कि क्या दर्शा रहा है, स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो वे किसके बराबर हुई, tan a। ठीक, अब दूसरे बिंदु को देखेंगे। यदि स्पर्श रेखा की प्रवणता शून्य है, शून्य यानी अब क्या हमें पता चला पहले बिंदु से ही, tan a किसके बराबर हुआ, शून्य के, और इस प्रकार जो कोण हुआ वह किसके बराबर हुआ, शून्य के। तो जिसका अर्थ हमें क्या मिल रहा है, जो स्पर्श रेखा है वह x अक्ष के समानांतर है, यानी उसके पैरेलल है। ठीक, और उसका समीकरण क्या होगा, y बराबर में y नॉट. ठीक, तीसरे बिंदु पर देखेंगे, यदि हमारा कोण a पाई बटे दो हो जाता है तो हम जानते हैं tan a क्या होगा, वह इन्फिनिटी पे जाएगा, वह अज्ञात है। तो स्पर्श रेखा क्या हो गई, y अक्ष के समानांतर हो गई। ठीक, और उसका समीकरण क्या मिला हमें, समीकरण मिलेगा हमें x बराबर में x नॉट. ठीक, आइए अब कुछ उदाहरण देखें। प्रवणता दो वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y जमा दो बटे x माइनस तीन बराबर शून्य को स्पर्श करती है। ध्यान देंगे, हमारे पास जो स्पर्श रेखा है उसकी प्रवणता दी हुई है। अब हमें सबसे पहले क्या ज्ञात करना है, हम पहले बिंदु ज्ञात करेंगे और उस बिंदु से जाती हुई समीकरण। ठीक, तो आइए इसका हल देखें। दिए वक्र के बिंदु एक्स वाई पर स्पर्श रेखा की प्रवणता क्या होगी, dy बटे में dx, यही बताया था। तो dy बटे में dx आप इस समीकरण का अवकलज ज्ञात करने पर पाएंगे तो dy बटे में dx बराबर में कितना आया, दो बटे x माइनस तीन की घात दो। प्रवणता हमें दी हुई है, वे है दो, तो यानी ये क्या हुआ, दो बराबर दो बटे में x माइनस तीन की घात दो। अब इस समीकरण को हल करने पर आप क्या पाएंगे, आप x के दो मान पाएंगे, एक x बराबर चार और x बराबर दो, यानी आपको दो बिंदु मिलेंगे। और वह दो बिंदु क्या हैं, जब आप x बराबर दो रखेंगे तो y बराबर दो मिलेगा और x बराबर चार रखने पर y बराबर माइनस दो मिलेगा। ये आप पा सकते हैं इस समीकरण में रखने पर x का मान। अब इस प्रकार दिए वक्र की जो प्रवणता दो वाली स्पर्श रेखाएं हैं, क्रमशः कौन-कौन से बिंदु, दो दो और चार ऋण दो, इनसे जो होके जाती हैं वे क्या हैं, देख सकते हैं। वे क्या मिली, y माइनस दो बराबर में दो गुणा में x माइनस दो। इसे आप हल करके भी लिख सकते हैं, यानी सरल रूप में। और दूसरा समीकरण हमें क्या मिली, जो कि इस दूसरे बिंदु से होके गुजर रही है। बिंदु क्या है, चार और माइनस दो, और समीकरण क्या है, y माइनस दो एक्स जमा में दस बराबर में शून्य। याद रखेंगे हमारा समीकरण का क्या बताया था मैंने आपको, समीकरण y माइनस वाई नॉट बराबर में m x minus x naught, स्पर्श रेखा की समीकरण, जहां ये m क्या दर्शा रहा है, स्पर्श रेखा का प्रवणता। ठीक, आइए अब एक और प्रश्न देखें। इस प्रश्न में क्या दर्शा रहा है और क्या हमें ज्ञात करना है। X बराबर दो पर वक्र y बराबर x की घात चार माइनस x की स्पर्श रेखा एवं अभिलंब रेखा की प्रवणता ज्ञात करनी है। सरल है, हम जानते हैं कैसे ज्ञात कर सकते हैं, यानी हमें अवकलज ज्ञात करना है dy बटे में dx। अब दिए गए वक्र x बराबर दो, ठीक, के अंदर सबसे पहले dy बटे में dx निकालेंगे। वह ज्ञात करने पर क्या मिला, चार एक्स की घात तीन माइनस एक। अब हमने क्या किया, dy बटे में dx के अंदर, यानी इसके अंदर हमने x बराबर दो भरा। याद करें अवकलज के अंदर यानी dy बटे dx के बराबर जो आया उसके अंदर है भी हम x का मान भरेंगे, पहले नहीं। ठीक, अब पहले रखने पर हमें मान क्या मिला, इकतीस। ठीक, देख सकते हैं, साफ है। दो की घात तीन बने आठ, आठ को चार से गुणा पे बने बत्तीस, बत्तीस में से एक घटाएंगे बने इकतीस। ठीक, अब ये हमारी क्या बन गई? प्रवणता किसकी? स्पर्श रेखा की। और अभिलंब रेखा की प्रवणता क्या हुई? फॉर्मूला आपको पता ही है, वह क्या होता है? माइनस एक बटे में डी वाई बटे में डी एक्स। तो माइनस एक बटे में डी वाई बटे डी एक्स निकाला था वह इकतीस। तो ये हमारी क्या आ गई? प्रवणता किसकी? अभिलंब रेखा की। आइए अब इस उदाहरण के बाद ये प्रश्न देखें। ये प्रश्न मैं आपको गृह कार्य के रूप में दे रही हूँ। इसका उत्तर करेंगे और इसका जो उत्तर है वह मैं आपको अगले सत्र में दूंगी। ठीक, ये आपका प्रश्न है। तो बच्चों, आशा करते हैं इस सत्र में आपको आनंद आया होगा, समझ आया होगा। धन्यवाद।